हेलो दोस्तों, नमस्ते। Live talk Dubai channel में आप सबका स्वागत है और मैं आपका दोस्त स्वरूप। दोस्तों, रेगुलर मुझे मेरा कुछ सब्सक्राइबर जिनका वीज़ा Abu Dhabi Al Ain से इशू हुआ है, तो आ, मुझे क्वेश्चन करते हैं कि सर green signal तो नहीं मिल रहा है, तो हम कैसे वापस आएंगे, इसका कोई दूसरा कुछ तरीका है और कुछ रास्ता है विदाउट green signal, बिना approval से हम आ सकते हैं, तो ऐसा कोई रास्ता है तो आप मुझे बताएं। तो दोस्तों मैं आज इसके बारे में ही चर्चा करूंगा। दोस्तों आप सोच रहे होंगे ये क्या पॉसिबल है, ये क्या संभव है, क्योंकि मेनली जो Abu Dhabi Al Ain visa holders उनके पास तो ICA का green signal होना चाहिए। लेकिन आ, दोस्तों हम तो एक कोशिश कर सकते हैं, हम एक हम तो ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, सेकेंड नवंबर, दो नवंबर मेरा एक सब्सक्राइबर जिनका वीज़ा भी Abu Dhabi का था, तो उन्होंने बिना ICA green signal से आया था और उनका फ़्लाइट था Hyderabad to Sharjah Air Arabia में। दोस्तों आप भी बहुत दिनों से ये इसके लिए ट्राई कर रहे हैं green signal के, के लिए, लेकिन नहीं मिल रहा है और आपके हाथ में भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक टाइम है, तो उसके अंदर ही आपको वापस आ, आ, आना होगा यहाँ पर। और मुझे आशा है यहाँ का जो गवर्नमेंट वो भी कुछ ना कुछ करेंगे थर्टी फर्स्ट दिसंबर के अंदर। लेकिन आ, आप सोच रहे होंगे मैं अभी वापस जाऊँगा क्योंकि मैं कुछ लोग हैं नौ महीना दस महीने से अपने अपने कंट्री में फंसे हुए हैं। तो आप एक काम कर सकते हैं दोस्तों, एयर अरबिया का जो कस्टमर केयर कस्टमर केयर नंबर है वहाँ पर आप कॉल करें। जैसे इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, हर कंट्री में एयर अरबिया का कस्टमर केयर नंबर है। तो वो जो कस्टमर केयर का नंबर मैं video के आखिर में मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो वहाँ से आपको ये कस्टमर सारा नंबर मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर कॉल करके ये पूछ सकते हैं कि सर मेरा वीज़ा Abu Dhabi से इशू हुआ है, मेरा वीज़ा Al Ain से इशू हुआ है और मेरे पास ICA का green signal नहीं है, तो मैं क्या वापस आ सकता हूँ UAE में? तो अगर एयर अरबिया अथॉरिटी अगर आपको तरफ से ये कहा जाता है कि हाँ आप टिकट बुक कर सकते हैं, तो आप टिकट बुक करें और वापस आ जाएं। लेकिन आप पहले टिकट बुक मत करें, आप पहले एयर अरबिया का जो कस्टमर केयर नंबर है वहाँ पर आपको कॉल करना होगा। और आप कॉल तब करेंगे जब आपको पहले चेक करना होगा आपका जो वीज़ा वो ऑनलाइन एक्टिव है और नहीं है, मतलब थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक आपका वीज़ा एक्टिव होना चाहिए। जिनका वीज़ा एक्टिव नहीं है, जिनका वीज़ा कंपनी ने कैंसिल कर दिया है, तो वो नहीं आ सकते हैं। तो इसलिए पहले आप अपना वीज़ा चेक करें, अगर वो ऑनलाइन एक्टिव है तो आप एयर अरबिया का जो कस्टमर केयर नंबर है वहाँ पर कॉल करके पूछे कि मेरा वीज़ा Abu Dhabi Al Ain से है, तो मैं क्या बिना approval से, विदाउट approval मैं क्या ट्रैवल कर सकता हूँ? क्योंकि दोस्तों dubai एयरपोर्ट का भी अनाउंसमेंट है, official announcement, dubai airport land करने के लिए gdrfa और ica के approval चाहिए। लेकिन कुछ कुछ मेरा मेरा कुछ सब्सक्राइबर भी आ रहा है, मुझे वो खबर मिल रहा है कि बिना gdrfa approval approval से वो dubai एयरपोर्ट लैंड कर रहा है एयर एमिरेट्स और फ्लाई dubai फ्लाई dubai में। तो ये तो वो लोग अपने रिस्क पर आ रहा है, मतलब इसका कोई गारंटी नहीं है, वो लोग अपने रिस्क पर आ रहा है। तो आप देखिए देखिए शारजा एयरपोर्ट में शारजा एयरपोर्ट में जैसे कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट है, जिनका वीज़ा dubai, शारजा, रास अल खैमा, उम्म अल अजमान, फुजैरा से इशू हुआ है, वो लोग एयर अरबिया एयर अरबिया में ट्रैवल कर सकते हैं शारजा एयरपोर्ट और शारजा एयरपोर्ट लैंड कर सकते हैं वो लोग। तो आपका वीज़ा अगर Abu Dhabi Al Ain से इशू हुआ है तो आप पहले एयर अरबिया में कॉल करें। और दोस्तों और एक बात है, जो लोग अभी UAE के बाहर है और आपका वीज़ा अगर लेबर कैटेगरी और लेबर का लेबर वीज़ा और इस कैटेगरी का आपका वीज़ा है और आप एक साल से ज़्यादा एक साल से ज़्यादा UAE के बाहर है तो एयर अरबिया आपको शारजा एयरपोर्ट नहीं लेकर आएंगे। मतलब आप UAE के बाहर अगर एक साल से कम हो तो एयर अरबिया आपको शारजा एयरपोर्ट लेकर आएंगे। और जिनका वीज़ा मैनेजरियल मैनेजरियल लेवल का है, मतलब हाई प्रोफेशनल वीज़ा है, तो वो लोग अगर डेढ़ साल से ज़्यादा, मतलब वन एंड हाफ ईयर के ज़्यादा, डेढ़ साल से ज़्यादा जो लोग UAE के बाहर है तो उन लोगों को एयर अरबिया शारजा एयरपोर्ट नहीं लेकर आएंगे। तो ये है मतलब मैनेजरियल वीज़ा और जिनका वीज़ा हाई लेवल हाई प्रोफेशन का वीज़ा है, वो लोग अगर वो लोग अगर डेढ़ साल से कम UAE के बाहर आए तो उनको एयर अरबिया शारजा एयरपोर्ट लेकर आएंगे। ये सिर्फ मैं शारजा एयरपोर्ट के लिए बोल रहा हूँ और एयर अरबिया का रूल्स, दूसरी कोई फ़्लाइट के लिए ये रूल नहीं है। तो दोस्तों आ, मैं और एक बात दोहराता हूँ, आपका वीज़ा अगर Abu Dhabi Al Ain इशू हुआ है और आपके पास ica का green signal नहीं है तो आप आ, इंडिया और आप इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका से श्रीलंका से है तो आप एयर अरबिया का जो कस्टमर केयर नंबर है अपना अपना कंट्री का, तो वहाँ पर आप कॉल कर के आप पूछ सकते हैं कि मेरा वीज़ा Abu Dhabi से इशू है, अलायंस इशू है और मेरे पास ica का green signal नहीं है, आ, तो मैं क्या आ सकता हूँ। तो तो एयर अरबिया अगर ये आपको कंफर्म करती है कि हाँ आ, आप टिकट बुक कर सकते हैं तो आप टिकट बुक करो और शारजा एयरपोर्ट लैंड करो। तो पहले आपको ये कंफर्मेशन मिलना चाहिए एयर अरबिया के तरफ से, पहले आप टिकट बुक मत करें, पहले आप कॉल करें। तो चलिए मैं अभी आपके साथ वो फ़ोन नंबर शेयर करूँगा, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका का जो एयर अरबिया का जो कस्टमर केयर नंबर है वो आपके साथ शेयर करूँगा।
दोस्तों इस video को बहुत ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास एयर अरबिया का कस्टमर केयर नंबर नहीं है, तो आपकी एक शेयर से बहुत सारे लोग को हेल्प हो सकता है। दोस्तों दोस्तों video अगर अच्छा लगे तो video को लाइक करें। और एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जिन्होंने सब्सक्राइब किया उन्हें थैंक यू सो मच. तो आज के लिए बाय बाय, फिर हम मिलेंगे कोई नए video नए अपडेट लेकर। Thank you so much, bye bye.